हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome you to study point JK. मैं शोएब। JKSSB की तरफ से गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है। ओके, इसको हम रीड करते हैं और साथ ही साथ मैं ये बताता हूँ, हम Skill Test के लिए, लिए भी बात करेंगे कि अब क्या पॉसिबिलिटी बन रही है कि हमारा Skill Test कब तक कंडक्ट कर दिया जाएगा। ओके, तो यहाँ पे इस नोटिस में मेंशन किया हुआ है कि 25 सितंबर से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। किन पोस्ट के लिए, जो भी मेंशन की हुई है एनेक्सर ए में। ओके, और यहाँ पे आप एनेक्सर ए देख सकते हैं कौन कौन सी पोस्ट है। वो है आपकी जूनियर लाइब्रेरियन की, लाइब्रेरियन की, लाइब्रेरी असिस्टेंट, जेई, ड्राफ्ट्समैन। तो यहाँ पे आप वेरियस अदर पोस्ट के नेम भी देख सकते हैं, ठीक है। तो गाइज़ हमें यहाँ से ये तो क्लियर हो गया कि इनके एग्ज़ाम स्टार्ट होने 25 सितंबर से, ठीक है। मैंने आपको वीडियो एक प्रोवाइड की थी क्योंकि आप मुझे काफ़ी ज़्यादा पूछ रहे थे कि हमारा जो Skill Test है उसके लिए कोई अपडेट आया, तो मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड की थी जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि हमारा जो क्लैश है वो आ रहा है जेई एग्ज़ाम के साथ, ठीक है। तो उसी वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो जेई के एग्ज़ाम हैं वो टेंटेटिव कैलेंडर के हिसाब से स्केड्यूल्ड हैं थर्ड या फोर्थ वीक ऑफ अगस्त में, ठीक है। जेई नहीं है, बाकी और भी वेरियस अदर पोस्ट भी हैं यहाँ पे जिनके लिए मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो क्योंकि गाइस जेई का एग्ज़ाम टाइम पे स्केड्यूल नहीं हुआ, मैंने आपको कहा था कि सितंबर के मंथ में पॉसिबिलिटी है कि हमें इन सब एग्ज़ाम के लिए कोई अपडेट मिल सकता है, तो बिल्कुल अकॉर्डिंग वैसे ही हुआ, ठीक है। आज जो JKSSB की तरफ से नोटिस आया उसमें यही डेट आउट हुई है कि 25 सितंबर से इन पोस्ट के लिए एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब गाइस टेंटेटिव कैलेंडर में Skill Test के लिए कौन सी डेट मेंशन की है, वो मेंशन की है फर्स्ट या सेकंड वीक ऑफ सितंबर 2021, ठीक है। तो अगर स्टार्टिंग सितंबर में इन पोस्ट के लिए एग्जाम कंडक्ट JKSSB करती तो Skill Test हमारा डिले हो जाना था, ठीक है। क्योंकि 25 सितंबर से इन पोस्ट के लिए एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, इसलिए अब ये पॉसिबिलिटी भी बन रही है कि Skill Test up time पे हो, ठीक है। Skill Test फर्स्ट या सेकंड वीक ऑफ सितंबर में ही हो, ठीक है, ये भी पॉसिबिलिटी बन रही है। इसलिए मैं आज की वीडियो लेके आया हूँ कि आपको पता चल जाए। लास्ट वीडियो में मैंने आपको 15 अक्टूबर का बताया था, अभी भी वो चांसेस हैं, बट मुझे ये पॉसिबिलिटी भी लग रही है कि JKSSB फर्स्ट या सेकंड वीक ऑफ सितंबर में आपके Skill Test कंडक्ट करवा दे, ठीक है। इसलिए आप अपनी प्रैक्टिस ज़्यादा कर लें, ठीक है। ये मान के चलें कि आपका एग्ज़ाम हो सकता है सितंबर स्टार्टिंग में, ठीक है। ओके गाइस, तो अब मैं आपको बताता हूँ हमारे एग्ज़ाम्स किस तरह से लाइन अप है। ओके, आ, सबसे पहले हमारा जो है हमारा जेई का एग्ज़ाम हो जाएगा। ओके, उसके बाद हमारे जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम होना है। ओके गाइस, उसके बाद हमारा जेएसए का एग्ज़ाम होगा, उसके बाद हमारा फाइनेंस में एसआई का एग्ज़ाम, और इस तरह से टेंटेटिव कैलेंडर के हिसाब से हमारे एग्ज़ाम आगे चलेंगे। ओके, अब गाइस मैं आपको दो पॉसिबिलिटीज़ बता देता हूँ जो जो बन रही है यहाँ पे, आप देख लें। या टाइपिंग टेस्ट हमारा स्टार्टिंग में हो जाएगा अगर सितंबर में, ठीक है, फिर JKSSB उसके बाद एंडिंग सितंबर में जेई के एग्ज़ाम कंडक्ट करेगी, ठीक है। उसके बाद जूनियर असिस्टेंट के लिए जो रिटन एग्जामिनेशन है वो कंडक्ट हो सकता है, उसके बाद जो हमारे बाकी एग्जाम से अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक है। ये जो पॉसिबिलिटी है गाइज ये मुझे थोड़ी ज़्यादा दिख रही है इस वक्त कि ऐसा हो सकता है, ठीक है। कोई कंफर्मेशन नहीं है बट पॉसिबिलिटी मुझे ज़्यादा लग रही है, ठीक है। सेकंड पॉसिबिलिटी गाइज क्या बन रही है मैं आपको वो भी बता देता हूँ कि जैसा मैंने आपको बताया एग्ज़ाम हमारे जो सबसे पहले जेई का होना है, उसके बाद हमारा जूनियर असिस्टेंट का, उसके बाद हमारा जेएसए का, उसके बाद गाइस जो आपके एग्ज़ाम है बाकी, ठीक है। आ, ये भी हो सकता है कि JKSSB पहले जूनियर जूनियर इंजीनियर के एग्ज़ाम कंडक्ट करे, उसके बाद आपके जो जूनियर असिस्टेंट के एग्ज़ाम है उसके लिए Skill Test कंडक्ट करे, ठीक है। तो रिटन एग्जामिनेशन जो है उसके बाद विद इन टू और थ्री थ्री मंथ में, ठीक है। तो ये भी पॉसिबिलिटी है, बट ये कंपैरेटिवली जो मैंने आपको पहले बताया उससे कम पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो हो ये भी सकता है बट वो उसकी चांसेस ज़्यादा हैं होने के, ठीक है। इसलिए आज की वीडियो मेरा लाने का ये मकसद है कि आपको मैं ये चीज़ इन्फॉर्म कर दूं, ठीक है, कि आप अपनी प्रैक्टिस बढ़ा दें, ठीक है। जो मैंने आपको लास्ट वीडियो बताई थी वो मैंने इसलिए आपको वहाँ पे 15 अक्टूबर के आसपास की डेट बताई थी क्योंकि हमारा जेई का एग्ज़ाम अगर सितंबर स्टार्टिंग से स्टार्ट होते हैं, ठीक है, तो हमारे Skill Test होने के चांसेस फिर ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि as per tentative calendar first या सेकंड वीक ऑफ सितंबर में हमारा Skill Test कंडक्ट होना था, ठीक है। अगर जेई के एग्ज़ाम स्टार्टिंग में सितंबर में हो जाते तो फिर तो ये 15 अक्टूबर की ही गेम थी, ठीक है। क्योंकि जेई के और वेरियस अदर पोस्ट के जो एग्ज़ाम हैं वो 25 सितंबर से स्टार्ट होने, ठीक है, इसलिए ये जो गैप आ गया जिस सितंबर स्टार्टिंग में कोई भी एग्ज़ाम स्केड्यूल्ड अभी तक नहीं है, अभी तक JKSSB ने कोई बताया नहीं है इनमें कौन से एग्ज़ाम कंडक्ट किए जाएंगे, तो इसलिए बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि एज पर टेंटेटिव कैलेंडर ही हमारे Skill Test कंडक्ट किए जाएँ, ठीक है। ये मैंने आपको बताना था, इसलिए आप अपनी प्रैक्टिस बढ़ा दें। आप क्या करें, आप शिफ्ट में प्रैक्टिस करें, ठीक है, सुबह, दिन को और शाम को, क्लियर। अभी आप रिटन एग्जामिनेशन के लिए मत सोचें, अभी आपको Skill Test क्वालिफाई करना है तभी जाके आप रिटन एग्जाम में बैठेंगे, ओके। आप शिफ्ट में प्रैक्टिस जो कर रहे हैं उसका टाइम बढ़ा दें। अगर आप 1 से 2 घंटे प्रैक्टिस करते थे तो अब आप 2 से 3 घंटे प्रैक्टिस करें शिफ्ट में, ठीक है। ऐसे 2 से 3 घंटे दिन को, फिर 2 से 3 घंटे शाम को। आपने अपनी फिंगर्स को थका के प्रैक्टिस नहीं करना है, आपने अपनी फिंगर्स को फ्रेश रख के प्रैक्टिस करना है। अगर आप कंटिन्यूसली प्रैक्टिस करते जाओगे गाइस, उससे क्या होता है कि हमारी फिंगर्स थक जाती हैं, फिर हमारी एक्यूरेसी कम हो जाती है, फिर आपको पता नहीं चलेगा कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है, ठीक है। अगर आप शिफ्ट में प्रैक्टिस करते हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा आउटपुट लगेगी। एंड गाइस जिनकी स्पीड 35 वर्ड्स पर मिनट है वो काफ़ी ज़्यादा अभी डाउट में है कि क्या वो Skill Test क्वालिफाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे।
उनको मैं बता दूं बिल्कुल वो Skill Test क्वालिफाई कर सकते हैं। आपकी अब की डेडिकेशन बताएगी कि आप Skill Test क्वालिफाई कर सकोगे या नहीं। आपको क्या करना है गाइज, अब प्रैक्टिस ज़्यादा करनी है और थोड़े सारे मॉडरेट लेवल के पैराग्राफ्स प्रैक्टिस करने, और जो पैराग्राफ्स मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ telegram channel पे वो भी आप प्रैक्टिस करने की कोशिश करो, ठीक है। और गाइज आपकी तरफ से कुछ मुझे कमेंट आ रहे थे कि जो पैराग्राफ्स मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हैं, तो उनका लेवल मैं थोड़ा सारा कम करके एग्जाम के इक्वल कर दूँ, ठीक है। अब मैं आपको जो पैराग्राफ्स प्रोवाइड करूँगा वो एग्जाम ओरिएंटेड पैराग्राफ्स होंगे, ठीक है। अब जो आपका स्कोर आएगा उन पैराग्राफ्स में आप मान के चलें कि वही स्कोर आपका Skill Test में उसी के अराउंड अराउंड स्कोर हो सकता है, ठीक है, जो आपका इन पैराग्राफ्स में आएगा जो मैं आपको अब प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। ये भी हो गया। तो आपको कोई भी कमेंट है या आपको क्या लगता है Skill Test हमारा किस तरह से कंडक्ट किया जाएगा, आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक करके बताना, ठीक है। Thank you guys, मिलते हैं किसी नए टॉपिक पे। Okay guys, bye.